How to fix Redmi 8A couldn't add fingerprint try again problem. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है फिंगरप्रिंट, ठीक है, ऐड नहीं कर पा रहे तो उसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों होता क्या है, हम जो है भी फिंगरप्रिंट ऐड करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, तो फिंगरप्रिंट ऐड नहीं कर पाते हैं और हमें किसी न किसी तरीके से प्रॉब्लम या फिर कोई एरर आ जाते हैं, जैसे कि आज के इस कंटेंट पे मैंने दिया हुआ है, ठीक है, कुडंट ऐड फिंगरप्रिंट। तो ये जो एरर है दोस्तों, अगर आप फिंगरप्रिंट ऐड करना नहीं जानते तभी आपको ये एरर आ सकते हैं, या फिर मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस बता देता हूँ और मैं आपको बाद में ये बताऊँगा कि कैसे आप जो है फिंगरप्रिंट ऐड कर सकते हैं। पहले सॉल्यूशन, उसके बाद कैसे ऐड करना है अच्छे तरीके से वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को देर ना करते हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है, मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करना है, अपने सेंसर को अच्छी तरीके से साफ़ करना है, ठीक है। और अगर आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो जाके मोबाइल सॉफ्टवेयर अपग्रेड ज़रूर से करना, ठीक है। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करते करते आपका जो प्रॉब्लम है, आपका जो इशू है वो फिक्स्ड हो जाएगा डेफिनेटली, ठीक है। तो इतना सॉल्यूशन काफ़ी है। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करते आपका जो ये प्रॉब्लम है ये फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों चलिए एक बार टेस्टिंग मोड पे जाके देखते हैं कि टेस्टिंग मोड पे जो है हमें ये चेक करने का ऑप्शन मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है, सेंसर का। तो सिंगल आइटम टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर प्रॉक्सिमिटी सेंसर है, हमें चाहिए फिंगरप्रिंट का सेंसर का टेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्टिकल सेंसर क्या है देखते हैं। तो ये जो सेंसर है आपके एलसीडी का है, उसके बाद जायरो है, जी सेंसर है, फिंगरप्रिंट। तो यहाँ पर दोस्तों फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है, ठीक है, बस इसको छोड़ दीजिए। तो अभी आपको क्या करना है, आपने फ़ोन रिस्टार्ट कर दिया, सेंसर साफ़ कर दिया, अपडेट कर दिया फ़ोन को, ठीक है। नेक्स्ट में आपको फिंगरप्रिंट ऐड करना है, कैसे करना है चलिए। तो लॉक स्क्रीन एंड पासवर्ड को ऑन कीजिए, मैनेज फिंगरप्रिंट पर जाइए, ड्रॉ कर दीजिए अपना पैटर्न है या लॉक है। उसके बाद ऐड फिंगरप्रिंट पर क्लिक करें, ठीक है। अपना फ़ोन पासवर्ड दोबारा से दीजिए और <clears throat> यहाँ पर एक बार जो है अपना फिंगरप्रिंट ऐड करने के बाद अगर आप बैक करते हैं तो आपको ये एरर आते हैं, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आपको फिंगरप्रिंट जो है लगातार यहाँ पर ऐड करना होगा। कैसे, आइए देखते हैं। तो बस एक बार टैप किया, उसके बाद अपना फिंगर को सेंसर से रिमूव कीजिए और दूसरे एंगल से अपने फिंगर को ऐड कीजिए और रिमूव कीजिए अपने फिंगर को और ऐड कीजिए, ठीक है। तो ऐसे करते रहिए।
तो आपको जो है दोस्तों एक बार यहाँ पर जस्ट टैप किया और ऐसा ही नहीं रहना है, ठीक है। आपको एंगल चेंज कर करके फिंगरप्रिंट को ऐड करना है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो बहुत अच्छी तरीके से मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया, ठीक है। चलिए मैं आपको दोबारा से यहाँ पर बता देता हूँ। अगर इसको रिमूव करना है तो आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। ऐड फिंगरप्रिंट, मोबाइल का पासवर्ड ड्रॉ कर दीजिए और फिंगर को आप ऐड कीजिए। पहले बार एक बार क्लिक कीजिए और उसके बाद फिंगर को रिमूव करके दोबारा से ऐड कीजिए और ऐसा करते रहिए, ठीक है। तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको बताते हैं कि move your fingerprint, move your finger slightly बताते हैं, तो आपको वो फॉलो करना है, ठीक है। तो आपने जो फिंगर है उसको थोड़ा सा एंगल चेंज कर करके प्लेस कीजिए, आपका फिंगरप्रिंट ऐड हो जाएगा, Problem Solved हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होगा, ठीक है। अगर आपका ये जो प्रॉब्लम नहीं, नहीं जा रहा है बिल्कुल भी, तो आप मोबाइल को फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं या फिर आप टेक्नीशियन के जाके बोलिए, टेक्नीशियन के पास जाके भी आप प्रॉब्लम को फिक्स कर पाओगे, ठीक है। हार्डवेयरली प्रॉब्लम है तो सेंसर चेंज करवाना होगा, तो उसके बाद ही आपका प्रॉब्लम फिक्स हो सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.